Hello everyone, welcome to the channel Ravi Study GK। और आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Last 6 Month का Current Affairs, यानी कि January से लेकर जून 2024 के बीच का आपका जितना भी इम्पोर्टेंट कंटेंट है रिलेटेड टू Current Affairs उसको हम कवर करने वाले हैं। ये पूरी वीडियो आपके सभी exam के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट होगी, तो इसलिए इसको लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। और at the end of the video मैं आपसे कुछ क्वेश्चंस भी पूछूंगी जिनके आंसर्स आप मुझे कमेंट सेक्शन में दोगे। तो बिना देरी करे शुरू कर लेते हैं वीडियो, लेकिन उससे पहले मैं आप सभी को बताना चाहती हूँ, ये हम यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं इसका पार्ट नंबर 4। इससे पहले ऑलरेडी 3 पार्ट यहाँ पर अपलोड हो चुके हैं जिसमें हमने Last 6 Month के टॉप मोस्ट 100 क्वेश्चंस को डिस्कस किया था। इसके अलावा हमारा एक और यूट्यूब चैनल है जिसका नाम है Current Affairs बाय रवि, इसको आप ज्वाइन कर सकते हो। यहाँ पर डेली सुबह आपके लिए Current Affairs की क्लासेस होती हैं जिसमें हम टॉप मोस्ट 20 क्वेश्चंस को डिस्कस करते हैं जो कि आपके सभी exam के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं। और Current Affairs के साथ साथ जितना भी आपका स्टैटिक पोर्शन बनता है उन सभी को भी हम यहाँ पर डिस्कस करते हैं। तो डेली सुबह ये क्लास होती है, इसको भी आपको ज़रूर से ज्वाइन करना है। आ, कौन से चैनल पर होती है, तो ये होती है Current Affairs by Ravi YouTube channel पर, तो इसको भी आपको ज़रूर से ज्वाइन करना है। अब शुरू कर लेते हैं आज के वीडियो को बिना किसी देरी के। और आज की हमारी वीडियो का पहला क्वेश्चन है, World Press Photo of the Year 2024 का पुरस्कार ये किसने जीता है? तो देखिए, अगर हम बात करें World Press Photo of the Year 2024 का ये पुरस्कार, तो ये जीता है मोहम्मद सलेम ने। That is option number जो बी है वो आप इसमें ध्यान रख सकते हैं। ये है इमेज जिस इमेज को इस बार का World Press Photo of the Year पुरस्कार यहाँ पर दिया गया है। अब इसमें क्या दिखाया गया है, तो देखिए उन्होंने गाजा पट्टी पर, अ, 5 वर्षीय भतीजी के शव को गोद में लिए हुए एक फिलिस्तीनी महिला की छवि को यहाँ पर दर्श-, दर्शाया गया है। और ये जो तस्वीर है वो 17 अक्टूबर 2023 को गाजा के खान यूनिस से ली गई थी, जहां पर परिवार फिलिस्तीनी इलाके में इजरायली बमबारी के दौरान मारे गए रिश्तेदारों की तलाश कर रहे थे। तो उसी दौरान पर यह तस्वीर ली गई थी जिसमें एक 5 वर्षीय भतीजी के शव को एक फिलिस्तीनी महिला अपनी गोद में लिए बैठी थी। और ये फि-, अ, पिक्चर जो थी ये किसने ली थी, मोहम्मद सलेम ने ली थी, और इसीलिए उनको World Press Photo of the Year 2024 का पुरस्कार यहाँ पर दिया गया है। अगला क्वेश्चन है, मिखाइल मिशुस्टिन किस देश के फिर से प्रधानमंत्री बने हैं? तो देखिए मिखाइल मिशुस्टिन की बात करें तो रिसेंटली ये रशिया के फिर से प्रधानमंत्री बन गए हैं। तो ऑप्शन नंबर जो डी है वो आप इसमें ध्यान रखेंगे। यहाँ के जो राष्ट्रपति हैं, नाम है इनका व्लादिमीर पुतिन, इन्हें भी वा-, अभी रिपॉइंट, अ, रीअपॉइंट किया गया था और फिर वापस से रीअपॉइंट हो गए हैं प्रधानमंत्री के रूप में कौन, मिखाइल मिशुस्टिन, जो कि कहाँ से है, रशिया से है। तो दोनों का ही नाम आपको ध्यान रखना है। व्लादिमीर पुतिन ये है कौन, अ, प्रेसिडेंट, और अगर हम बात करें कौन, अ, मिखाइल मिशुस्टिन, तो ये कौन है, वहाँ के पीएम है।
अगर हम बात करें रशिया की तो इसकी राजधानी हो जाएगी मॉस्को, मुद्रा हो जाएगी रूबल, राष्ट्रपति है व्लादिमीर पुतिन। और जो यहाँ पर सैन्य अभ्यास या फिर आपके मिलिट्री एक्सरसाइजेज होती हैं उनमें जो सबसे फेमस है उनमें नाम शामिल है किसका? इंद्र का। तो ये भी आप इसमें ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, 2024 पेरिस ओलंपिक के लिए क्वालिफाई करने वाले पहले भारतीय पुरुष पहलवान कौन बने हैं? तो देखिए 2024 पेरिस ओलंपिक के लिए क्वालिफाई करने वाले जो पहले पुरुष पहलवान बन गए हैं वो बन गए हैं कौन? नाम है इनका Aman Sehrawat, that is option number B. देखिए 2024 के लिए पहली बार चुने गए हैं, कंफ्यूज ये नहीं होना है कि पूरे ओलंपिक्स में पहली बार, नहीं, ये 2024 के पेरिस ओलंपिक में पहले व्यक्ति हैं, पहले भारतीय पुरुष खिलाड़ी हैं जो कि क्वालिफाई हुए हैं ओलंपिक्स के लिए। तो ऑप्शन नंबर जो बी है वो आप इसमें ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है आपका कि किस देश के खिलाड़ी जिनका नाम है कॉलिन मुनरो ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास लेने की घोषणा की है? तो इनका संबंध है न्यूजीलैंड से, that is option number C आप इसमें ध्यान रखिएगा। फिर माउंट एवरेस्ट पर उनतीसवीं बार चढ़ाई करने वाले पहले व्यक्ति कौन बने हैं? तो देखिए माउंट एवरेस्ट पर उनतीसवीं बार चढ़ाई करने वाले पहले व्यक्ति ये बन गए हैं Kami Rita Sherpa, that is option number जो ए है वो आपको उसमें ध्यान रखना है। तो देखिए नेपाल के जाने माने पर्वतारोही, नाम है इनका कामी रीता शेरपा ने माउंट एवरेस्ट पर सर्वाधिक बार चढ़ने का अपना ही विश्व रिकॉर्ड यहाँ पर तोड़ दिया है और चौवन वर्षीय पर्वतारोही 8849 मीटर ऊंचे इस शिखर पर उनतीसवीं बार पहुंचे और सेवन समिट ट्रैक्स द्वारा आयोजित इस पर्वतारोही अभियान में 20 पर्वतारोही यहाँ पर शामिल थे और उनमें से एक थे कामी रीता शेरपा, जो कि इस अभियान के दौरान पर माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाले यहाँ पर उनतीसवीं बार फतह करने वाले पहले व्यक्ति बन गए हैं। फिलहाल ही में मिली जानकारी के अनुसार कहाँ पर दुनिया का सबसे बड़ा एयरपोर्ट ये बनाया जा रहा है? तो देखिए रिसेंटली एक न्यूज़ फ्लैशअप हुई थी जिसमें ये देखा गया था कि सबसे बड़ा सबसे बड़ा जो एयरपोर्ट है दुनिया का वो बनाया जाएगा और वो कहाँ पर बनेगा? तो ये बनेगा दुबई में, दैट इज़ ऑप्शन नंबर जो ए है वो आप इसमें ध्यान रखेंगे। और इसका काम जो है वो शुरू हो चुका है, इसका नाम जो रखा गया है वो रखा गया है क्या? इसका नाम है अल मकतूम अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। और ये एयरपोर्ट वर्तमान में दुबई अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे से लगभग पाँच गुना बड़ा होगा और इसकी परियोजना लागत जो है वो लगभग 35 बिलियन डॉलर है। अब यहाँ पर बात आई है यूएई, तो इसकी राजधानी हो जाएगी अबू धाबी। राष्ट्रपति जो है यहाँ पर वो है मोहम्मद बिन जायद अल नहयान और यूएई के दुबई में ही यहाँ पर क्या होगा, ये बनाया जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका, तीसवीं सुल्तान अजलान शाह ट्रॉफी ये किसने जीती है? तो देखिए अगर हम बात करें तीसवीं सुल्तान अजलान शाह ट्रॉफी ये जीती है जापान ने, दैट इज़ ऑप्शन नंबर जो सी है वो आपस में ध्यान रखिएगा। तो देखिए जापान ने फाइनल्स में पेनल्टी शूटआउट में पाकिस्तान को चार एक से हराकर अपनी पहली सुल्तान अजलान शाह ट्रॉफी यहाँ पर जीती है। 2024 के आयोजन में छह टीमें यहाँ पर शामिल थी, जिसमें है जापान, पाकिस्तान, कनाडा, दक्षिण कोरिया, न्यूजीलैंड और मेजबान टीम थी यहाँ पर कौन सी? मलेशिया। और अगर हम बात करें भारत की तो भारत ने सन उन्नीस सौ पिचासी, उन्नीस सौ इक्यानवे, उन्नीस सौ पचानवे, दो हज़ार नौ, दो हज़ार दस में पाँच बार सुल्तान अजलान शाह ट्रॉफी यहाँ पर जीती है। आपको ध्यान रखना है इस बार ये जीती है किसने? ये जीती है जापान ने। फिर चाड के राष्ट्रपति का चुनाव ये किसने जीता है, या फिर आपसे सिंपल पूछे कि चाड के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं, तो ये बन गए Idriss Deby, that is option number जो ए है वो आपस में ध्यान रखेंगे। तो देखिए चाड की बात अगर हम करें तो चाड एक उत्तरी मध्य अफ्रीकी में स्थित एक भूमि से घिरा हुआ शहर है जिसकी राजधानी हो जाएगी अनजमेना। मुद्रा है यहाँ पर सी एफ ए फ्रैंक और यहाँ के जो राष्ट्रपति हैं उनका नाम है मोहम्मद इदरिस डेबी इटनो। तो ये आपस में ध्यान रखिएगा। फिर किस संगठन ने महिलाओं के खिलाफ हिंसा से निपटने के लिए पहला कानून यहाँ पर अपनाया है? तो देखिए महिलाओं के खिलाफ हिंसा से निपटने के लिए पहला कानून ये अपनाया है किसने? ये अपनाया यूरोपीय संघ यानी कि ईयू ने, दैट इज ऑप्शन नंबर जो ए है वो आपस में ध्यान रखेंगे। तो देखिए यूरोपीय संघ ने महिलाओं के लिए महिलाओं के खिलाफ हिंसा से निपटने के लिए अपना पहला कानून यहाँ पर अपनाया है और कानून में यूरोपीय संघ के देशों को महिला जननांग विकृति, जबरन विवाह और ऑनलाइन उत्पीड़न को अपराध मानने की आवश्यकता है। हालांकि कानून में बलात्कार की सामान्य परिभाषा शामिल नहीं है और यूरोपीय संघ आयोग ने 2022 में कानून का प्रस्ताव यहाँ पर रखा था। तो आपको ध्यान रखना है ये किसने करा है, ये करा है यूरोपीय संघ ने। अगला क्वेश्चन है, किस देश की संसद ने कैदियों को सेना में शामिल होने की अनुमति देने वाला विधेयक यहाँ पर पारित किया है? तो देखिए रिसेंटली अभी जो है जो यू, यूक्रेन है उसने संसद उस देश की संसद ने कैदियों को सेना में शामिल होने की अनुमति देने वाला एक विधेयक यहाँ पर पारित किया है। तो ऑप्शन नंबर जो सी है वो आपका इसमें सही हो जाएगा। तो देखिए यूक्रेन देश की संसद ने कैदियों को सेना में शामिल होने की अनुमति देने वाला विधेयक यहाँ पर पारित किया है और अल जजीरा की रिपोर्ट के अनुसार ये कदम तब उठाया गया जब यूक्रेनी सेना को जनशक्ति की गंभीर कमी का सामना करना पड़ रहा था, जो युद्ध के मैदान में चल रही रूसी प्रगति के कारण और भी गंभीर यहाँ पर हो गई थी। इससे पहले यूक्रेनी अधिकारियों ने इस तरह की उपायों का दृढ़ता से विरोध किया था और अक्सर अपने सैन्य रैंकों को मजबूत करने के लिए कैदियों को नियुक्त करने के लिए मॉस्को की निंदा भी की थी। लेकिन अभी कंडीशन ऐसी हो रखी है कि वहाँ पर युद्ध इतने चल रहे हैं तो उनके पास भी सैनिकों की कमी है, तो वहाँ पर उन्होंने एक संसद ने एक पारित किया है विधेयक जिसमें उन्होंने बोला है कि वहाँ पर वो लोग कैदियों को सेना में शामिल यहाँ पर करेंगे। ठीक है, तो ये किस देश की बात हो रही है? तो ये बात हो रही है यूक्रेन की।
अगला है, कौन सा देश यूएन में सदस्य बनने के लिए क्वालिफाई हुआ है? तो रिसेंटली जो फिलिस्तीन है वो यूएन यानी कि संयुक्त राष्ट्र में सदस्य बनने के लिए क्वालिफाई हुआ है। तो ऑप्शन नंबर जो सी है वो आपस में ध्यान रखेंगे। तो देखिए फिलिस्तीन ने संयुक्त राष्ट्र का सदस्य बनने के लिए क्वालिफाई कर लिया है और 10 मई को यूएन में इसमें इस पर वोटिंग हुई थी और ये प्रस्ताव अरब देशों की मांग पर लाया गया था और भारत ने फिलिस्तीन के पक्ष में भी वोट किया है। संयुक्त राष्ट्र की बात करें तो एक सौ तिरानवे सदस्य देशों के साथ में एक सौ तिरानवे ने फिलिस्तीनी के पक्ष में यहाँ पर वोट दिए, जबकि नौ ने इस बात का विरोध किया और विरोध करने वाले देशों में अमेरिका और इसराइल जैसे देश भी यहाँ पर शामिल हैं। और 25 देशों ने इस वोटिंग से दूरी बनाई है और इस वोटिंग से फिलिस्तीनी यूएन का सदस्य नहीं बना है, बल्कि सदस्य बनने के लिए क्वालिफाई कर पाया है। तो ये आप इसमें ध्यान रखिएगा। फिर हवा से सी ओ टू निकालने का दुनिया का सबसे बड़ा संयंत्र ये कहाँ खोला गया है? तो हवा से सी ओ टू निकालने का दुनिया का सबसे बड़ा संयंत्र ये खोला गया है आइसलैंड में। दैट इज़ ऑप्शन नंबर जो बी है वो आपस में ध्यान रखेंगे। तो देखिए हवा से सी ओ टू निकालने का दुनिया का सबसे बड़ा संयंत्र ये आइसलैंड में खोला गया। क्लाइप्स क्लाइम्स वर्क्स ने वायुमंडल से कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर निकालने के लिए दुनिया का सबसे बड़ा operational director air capture plant खोला है और जिसे आइसलैंड में मैमथ प्लांट वर्तमान में रिकॉर्ड धारक से लगभग 10 गुना ये बड़ा है। फिर है खबरों में रहा पेंच टाइगर रिजर्व, ये किस राज्य में स्थित है? तो पेंच टाइगर रिजर्व की बात करें तो ये स्थित है महाराष्ट्र में, that is option number A. अब ये खबरों में क्यों था? तो देखिए एक तेंदुआ बिल्ली थी जिसे वैज्ञानिक रूप से प्योर प्रियो नेलुरस बेंगालेंसिस के नाम से जाना जाता है। इसी को महाराष्ट्र के पेंच टाइगर रिजर्व में देखा गया था, जो वह इसकी पहली उपस्थिति वहां पर दर्ज करती है और इसीलिए हम कह सकते हैं कि न्यूज़ में रहा। तो आपसे पूछ भी लिया गया है कि पेंच टाइगर रिजर्व कहाँ पर स्थित है, तो आपको ध्यान रखना है इसकी लोकेशन ये है कहाँ पर, महाराष्ट्र में। फिर भारत और ईरान ने किस बंदरगाह के संचालन के लिए दीर्घकालिक अनुबंध पर हस्ताक्षर किए हैं? तो देखिए रिसेंटली चाबहार पोर्ट ने भारत और ईरान ने बेसिकली चाबहार पोर्ट के संचालन के लिए दीर्घकालिक अनुबंध पर हस्ताक्षर किए हैं। तो ऑप्शन नंबर जो बी है वो आप उसमें ध्यान रखेंगे। तो भारत और ईरान ने सहयोग बढ़ाने और चाबहार पर बंदरगाह को क्षेत्रीय व्यापार, परागमन और कनेक्टिविटी केंद्र बनाने के लिए शहीद बेहेश्ती पोर्ट टर्मिनल के संचालन के लिए दीर्घकालिक अनुबंध पर हस्ताक्षर यहाँ पर किए हैं। फिर संयुक्त राष्ट्र के द्वारा किस दिन को विश्व बास्केट सॉरी विश्व फुटबॉल दिवस यहाँ पर घोषित किया गया है? तो देखिए अगर हम बात करें ग्लोबल फुटबॉल डे तो ये डेजिग्नेट किया गया है ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ मई को, किसके द्वारा? यूएन के द्वारा। तो ध्यान रखना 25 मई को हम मनाएंगे विश्व फुटबॉल दिवस, तो ऑप्शन नंबर जो बी है वो आप उसमें ध्यान रखेंगे।
तो देखिए यूएन के कितने मेंबर हैं, 193 मेंबर कंट्री है, तो उन्हीं में से ही सात मई 2024 को हर साल 25 मई को विश्व फुटबॉल दिवस के रूप में मनाने का प्रस्ताव यहाँ पर पारित किया है। इस प्रस्ताव को यूएन महासभा के सदस्यों के द्वारा सर्वसम्मति से अपनाया गया। और विश्व फुटबॉल दिवस की अगर हम बात करें तो लीबिया का प्रस्ताव यहाँ पर क्या था, हर साल 25 मई को विश्व फुटबॉल दिवस के रूप में मनाने का प्रस्ताव संयुक्त राष्ट्र में लीबिया के राजदूत ताहिर अल सोन्नी के द्वारा पेश किया गया और इसे संयुक्त राष्ट्र के 160 से अधिक सदस्यों के द्वारा सह प्रायोजित यहाँ पर किया गया था। और अब हम मनाएंगे 25 मई को विश्व फुटबॉल दिवस के रूप में। फिर भारत के पिचासीवें शतरंज ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं? तो भारत के पिचासीवें शतरंज ग्रैंड मास्टर ये बन गए हैं P Shyam Nikhil, that is option number जो डी है वो आपस में ध्यान रखेंगे। तो तमिलनाडु से बिलोंग करते हैं, तमिलनाडु के पी श्याम निखिल भारत की पिचासीवें शतरंज ग्रैंड मास्टर यहाँ पर बन गए हैं और 8 साल की उम्र में अपना करियर शुरू करने वाले 31 वर्षीय शतरंज प्रतिभावान खिलाड़ी ने आखिरकार 2024 में दुबई पुलिस मास्टर शतरंज टूर्नामेंट में अपना तीसरा और अंतिम जीएम मापदंड यहाँ पर हासिल किया। इससे पहले अगर हम बात करें चौरासीवें ग्रैंड मास्टर तो ये बनी थी आर वैशाली और इसी के साथ में ये थर्ड महिला ग्रैंड मास्टर यहाँ पर बनी थी। फिर इंडियन सुपर लीग 2023-24 का खिताब ये किसने जीता है? तो इंडियन सुपर लीग 2023-24 का खिताब ये जीता है मुंबई सिटी ने, दैट इज ऑप्शन नंबर जो बी है वो आप इसमें ध्यान रखेंगे। तो इंडियन सुपर लीग 2023-24 ये जीता है किसने? मुंबई सिटी ने। इसकी उपविजेता की बात करें तो ये बना है कौन सा? मोहन बगान। गोल्डन ग्लव्स की बात करें तो फुरबा लाचेनपा मुंबई सिटी एफसी से बिलोंग करते हैं। गोल्डन बूट की बात करें तो ये त्रिमितियोस डायमंटाकोस केरल ब्लास्टर्स एफसी से। Emerging player of the league तो विक्रम प्रताप सिंह और प्लेयर ऑफ द लीग ये भी बने हैं अगेन कौन? त्रिमितियोस पेट्रोडोस, तो ये भी आपस में ध्यान रखेंगे। फिर यूनिसेफ इंडिया के लिए नेशनल एम्बेसडर ये किसे नियुक्त किया गया है? तो देखिए यूनिसेफ इंडिया के लिए नेशनल एम्बेसडर ये नियुक्त की गई है Kareena Kapoor Khan, that is option number जो डी है वो आपस में ध्यान रखिएगा। तो देखिए बॉलीवुड अभिनेत्री है करीना कपूर खान को यूनिसेफ इंडिया की नेशनल एम्बेसडर नियुक्त किया गया है और इन्होंने 2024 से संगठन के साथ में एक सेलिब्रिटी एडवोकेट के रूप में काम किया है। यूनिसेफ की बात करें इसकी फुल फॉर्म होती है United Nations International Children's Emergency Fund, जिसकी स्थापना हुई थी 1946 में, मुख्यालय है न्यूयॉर्क में और इसकी जो वर्तमान अध्यक्ष हैं वो है कैथरीन एम रसल। तो ये भी आपस में ध्यान रखिएगा। फिर है दो, दोहा डायमंड लीग 2024 भाला फेंक में नीरज चोपड़ा ये किस स्थान पर रहे हैं? तो इसमें ये रहे हैं दूसरे स्थान पर, तो ऑप्शन नंबर बी आप इसमें ध्यान रखिएगा और इन्होंने इसमें जीता है सिल्वर मेडल। भाला फेंक में मौजूदा ओलंपिक और विश्व चैंपियन है नीरज चोपड़ा ने अपने 2024 सीजन की जोरदार शुरुआत करते हुए दोहा डायमंड लीग 2024 में दूसरा स्थान यहाँ पर हासिल किया है।
फिर जिस व्यक्ति में पहला सुअर की किडनी प्रत्यारोपण हुआ था उसकी मृत्यु हो गई है, वो किस देश की घटना है? तो आपने ये न्यूज़ ज़रूर सुनी होगी जब एक व्यक्ति का जो किडनी ट्रांसप्लांटेशन है उसमें एक पिग यानी कि एक सुअर की किडनी को ट्रांसप्लांट किया गया, कुछ दिनों तक वो सर्वाइव हुआ, लेकिन अभी रिसेंटली उसकी मृत्यु यहाँ पर हो गई है। तो आपको ध्यान रखना है ये केस है कहाँ का, ये है अमेरिका का। तो ऑप्शन नंबर डी आप इसमें ध्यान रखेंगे। तो देखिए अनुवांशिक रूप से संशोधित सुअर किडनी प्रत्यारोपण प्राप्त करने वाले पहले व्यक्ति स्लेमैन के ऑपरेशन के दो महीने बाद इनकी मृत्यु हो गई है। और किडनी की बीमारी के अलावा स्लेमैन टाइप्स टू, मधुमेह और उक्त उच्च रक्तचाप जैसी कई बीमारियों से वो पीड़ित थे। तो आपको ध्यान रखना है ये कौन से देश की घटना है, तो ये संबंधित है अमेरिका से। फिर है पद्मश्री सुरजीत पातर, जिनका हाल ही में निधन हो गया, किस भाषा के प्रख्यात कवि थे? तो इनका संबंध था पंजाबी से, that is option number A आप इसमें ध्यान रखेंगे। तो देखिए प्रख्यात पंजाबी कवि और पद्मश्री 2012 में इन्हें पद्मश्री मिला था। सुरजीत पातर को उनासी वर्ष की आयु में इनका निधन हो गया, जिससे साहित्यिक और राजनीतिक क्षेत्र में हलचल मच गई है। पंजाब के मुख्यमंत्री जिनका नाम है भगवंत मान ने उन्हें पंजाबी भाषा का गौरवशाली पुत्र भी यहाँ पर बताया है। फिर उत्तरी सिक्किम के नागा और रंग रंग गांव को आवश्यक सहायता और सहायता सेवा प्रदान करने के लिए भारतीय सेना ने कौन सा ऑपरेशन यहाँ पर चलाया है? तो इस ऑपरेशन का नाम है operation Sadbhavana, that is option number A आप इसमें ध्यान रखिएगा। तो देखिए भारतीय सेना की त्रिशक्ति कोर ने सिक्किम में ऑपरेशन सद्भावना शुरू किया और भारतीय सेना की त्रिशक्ति कोर ने सिक्किम के और रंगरंग गांव को आवश्यकता सहायता और स्वास्थ्य सेवा प्रदान करने के लिए ऑपरेशन सद्भावना की शुरुआत यहाँ पर की है। डेढ़ सौ से अधिक ग्रामीणों को चिकित्सा सहायता मिली और युवाओं के सशक्तिकरण के लिए अग्निवीर योजना से जुड़े शैक्षिक सत्रों ने भी भाग लिया और ये कार्यवाही सामुदायिक विकास और सुदृढ़ संबंध बनाए रखने के प्रति सेना के समर्पण को दर्शाती है। लेकिन आपको इसमें ध्यान रखना है कि जो ये ऑपरेशन है ऑपरेशन सद्भावना, ये बेसिकली क्या था, किस लिए था और ये रिसेंटली क्वेश्चन यहाँ पर यूपीएससी में भी ये पूछा गया था, तो ये भी आप इसमें ध्यान रखिएगा। फिर टीसीएस ने किस देश में global AI centre of excellence का अनावरण किया है? तो global AI centre of excellence का अनावरण ये हुआ है फ्रांस में, that is option number D. तो देखिए पेरिस फ्रांस में टीसीएस ने फ्रांस में global AI centre of excellence का अनावरण किया और ये घोषणा अध्यक्ष इमैनुअल मैक्रोन के द्वारा आयोजित प्रतिष्ठित चूज फ्रांस समिट के दौरान की गई है। अगर हम बात करें टीसीएस की तो इसकी स्थापना हुई थी 1968 में, मुख्यालय हो जाएगा मुंबई में और सीईओ है यहाँ पर के कृति वासन। फिर मई 2024 में महिला टेबल टेनिस एकल रैंकिंग में शीर्ष 25 में प्रवेश करने वाली पहली भारतीय महिला खिलाड़ी ये कौन बनी है? तो ये बन गई है Manika Batra, that is option number B आपको इसमें ध्यान रखना है। देखिए मई 2024 की ये न्यूज़ है जब शीर्ष 25 में, यानी कि जो महिला टेबल टेनिस रैंकिंग होती है उसमें पहली भारतीय खिलाड़ी ये बनी थी जो कि टॉप 25 में पहुंची थी। अब उसके बाद देखिए मई, जून, जुलाई, तो इसमें भी हो सकता है कि कोई और लेडी आए जो कि टॉप 25 में शामिल हो, लेकिन अगर आपसे पूछे पहली कौन शामिल हुई है तो आपको ध्यान रखना है वो हुई है कौन, ये है मनिका बत्रा। तो देखिए मनिका बत्रा शीर्ष 25 रैंकिंग में प्रवेश करने वाली पहली भारतीय महिला टेबल टेनिस खिलाड़ी बनी है और उन्होंने एकल टेबल टेनिस में किसी भारतीय द्वारा हासिल की गई सर्वोच्च रैंक के लिए जी सात्यन के 5 साल पुराने रिकॉर्ड की भी बराबरी की है। फिर है देश का सबसे बड़ा कौशल कार्यक्रम जिसका नाम है इंडिया स्किल प्रतियोगिता 2024, ये कहाँ पर शुरू हुआ है? तो ये हुआ है नई दिल्ली में, that is option number A आप इसमें ध्यान रखेंगे। तो देखिए नई दिल्ली में देश का सबसे बड़ा कौशल कार्यक्रम जिसका नाम है इंडिया स्किल्स प्रतियोगिता 2024 ये हुई है। कब से कब तक? 15 से लेकर अट्ठाई, अ, 18 मई 2024 के बीच में इसका आयोजन किया गया। आयोजन कहाँ पर हुआ है? तो कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रालय में इसका आयोजन हुआ। और इंडिया स्किल्स प्रतियोगिता में पारंपरिक शिल्प से लेकर आधुनिक प्रौद्योगिकी तक 61 कौशलों में प्रतियोगिताओं द्वारा यहाँ पर आयोजित की जाएगी। फिर है अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का अनुमोदन करने वाला सत्तानवां देश कौन सा बना है? तो ये बन गया है कौन सा? ये है Panama, that is option number जो बी है वो आप इसमें ध्यान रखेंगे। अगर हम इसकी स्थापना की बात करें तो ये हुई थी 30 नवंबर 2015 को। अध्यक्ष है इसके आर के सिंह, मुख्यालय इसका गुरुग्राम हरियाणा में और संस्थापक थे इसके नरेंद्र मोदी और फ्रांसवा ओलांद। अब आप मुझे बताओगे कि रिसेंटली अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन में शामिल होने वाला देश यहाँ पर कौन सा बना है और कौन से नंबर का बना है, ये दोनों के ही आंसर आप मुझे कमेंट करके बताओगे। फिर किस राज्य के अंबाजी सफ़ेद संगमरमर को जीआई टैग यहाँ पर प्रदान किया गया? तो देखिए अंबाजी सफ़ेद संगमरमर को रिसेंटली यहाँ पर जीआई टैग प्रदान किया गया। कहाँ पर है ये? तो ये है गुजरात में, that is option number D. और अंबाजी सुपीरियर वाइट मार्बल एक प्रकार का भारतीय मार्बल है जो कि शुद्ध सफ़ेद रंग का होता है और हल्के भूरे रंग की इसमें लाइनें होती हैं। फिर इस्लामिक गणराज्य मॉरिटानिया के नए राजदूत यहाँ पर कौन बन गए, मतलब वहाँ पर भारत के नए राजदूत, तो ये बन गए हैं Naresh Kumar, that is option number जो बी है वो आपस में ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है आपका, किस राज्य के माजुली मुखौटे और पांडुलिपि पेंटिंग को जीआई टैग यहाँ पर प्राप्त किया आ, का दर्जा यहाँ पर दिया गया है? तो देखिए रिसेंटली जो ये माजुली मुखौटे हैं और पांडुलिपि पेंटिंग है ये बिलोंग करते हैं असम से, जिन्हें भी रिसेंटली यहाँ पर जीआई टैग यहाँ पर प्राप्त हुआ है। तो माजुली मुखौटे पारंपरिक तकनीकों पर आधारित हाथ द्वारा बारीकी से तैयार किए गए मुखौटे हैं। मुखौटों में देवी देवताओं, राक्षसों, जीव जंतुओं, पक्षियों को चिन्हित किया गया है, जिनमें रावण, गरुड़ ये सब शामिल हैं। और माजुली की जो पांडुलिपि पेंटिंग है उसमें धार्मिक कला का एक रूप है जो कि पूजा पर केंद्रित द्वीप की वैश्विक संस्कृति यानी कि वैष्णव संस्कृति को यहाँ पर दर्शाता है।
फिर सरकार ने कितने वर्ष से अधिक उम्र के लोगों को डाक मत मतपत्र यानी कि पोस्टल बैलेट की अनुमति यहाँ पर दी है? तो ये दी है पिचासी वर्ष से अधिक यानी कि ऑप्शन नंबर सी। तो देखिए रिसेंटली इलेक्शन हुई थी इंडिया में जिसमें लोकसभा के चुनाव हुए थे, मोदी 3.0 कैबिनेट यहाँ पर वापस से बन गई है और आपसे पूछा गया है इसमें कि उसी दौरान पर जो डाक मतपत्र के लिए जो एज वहाँ पर दी गई थी वो थी कितनी, पिचासी वर्ष। तो ऑप्शन नंबर सी। इसका उद्देश्य क्या है कि देश की बुजुर्ग आबादी के लिए अधिक सुविधा सुनिश्चित करना। पहले इसकी आयु 80 वर्ष थी लेकिन अब इसे बढ़ाकर कर दिया गया है पिचासी वर्ष। और पिचासी वर्ष से अधिक आयु वाले मतदाताओं को डाक मतपत्र की सुविधा देने के लिए चुनाव संचालन नियम 1961 में संशोधन किया गया है। अगला क्वेश्चन है आपका, रक्षा सचिव गिरधर अरमाने ने मंझगांव डॉक लिमिटेड की वर्षगांठ के अवसर पर कितने रुपए का स्मारक सिक्का यहाँ पर जारी किया है? तो ये क्या है कितने का, तो आपको पता होना चाहिए। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि 250। तो यहाँ पर हो जाएगा 250 रुपये का जो स्मारक सिक्का है वो यहाँ पर जारी किया गया है। तो देखिए रक्षा सचिव की बात करें गिरधर अरमाने ने मंझगांव डॉक लिमिटेड के स्थापना दिवस पर 250 का स्मारक सिक्का यहाँ पर जारी किया और 14 मई 2024 को मंझगांव डॉक लिमिटेड की स्थापना की और 250 वर्षगांठ यहाँ पर मनाई गई थी। और मंझगांव डॉक लिमिटेड ने सन 1774 में मुंबई के मंझगांव में निर्मित एक सूखी गोदी के रूप में अपनी यात्रा यहाँ पर शुरू की थी। 1934 की अगर हम बात करें तो 1934 में कंपनी को एक प्राइवेट लिमिटेड कंपनी के रूप में यहाँ पर शामिल किया गया था। तो ये आप इसमें ध्यान रखेंगे, इसका जो सही आंसर था वो हो जाएगा आपका 250, यानी कि 250 का सिक्का यहाँ पर जारी किया गया था। अगला क्वेश्चन है कि किस स्पेस एजेंसी ने प्रदूषणकारी तेल और गैस साइटों की निगरानी के लिए मीथेन सेट को लॉन्च यहाँ पर किया है? तो ये लॉन्च किया है अमेरिका की स्पेस कंपनी जिसका नाम है space X, that is option number D आप इसमें ध्यान रखेंगे। तो देखिए मीथेन सेट प्रतिदिन 15 बार पृथ्वी की परिक्रमा करता है और ये वैश्विक स्तर पर 300 लक्ष्यों की निगरानी करता है। पृथ्वी से 360 मील ऊपर स्थित ये मीथेन रिसाव का सटीक पता लगाता है और इसके निगरानी से अज्ञात उत्सर्जन का पता चलता है और पारदर्शिता और जवाबदेही को बढ़ावा मिलता है। फिर महिलाओं को सशक्त बनाने के उद्देश्य से किस राज्य सरकार ने इंदिरा गांधी प्यारी बहना सुख सम्मान निधि योजना की शुरुआत की है? तो इसकी शुरुआत की है हिमाचल प्रदेश ने, दैट इज ऑप्शन नंबर जो ए है वो आपस में ध्यान रखेंगे। तो देखिए जो हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं उन्होंने ही इसकी शुरुआत की थी जिसका नाम है इंदिरा गांधी प्रधान इंदिरा गांधी प्यारी बहना सुख सम्मान निधि योजना। तो इसमें आपको ध्यान रखना है कि इसका ऑप्शन नंबर जो ए है वो इसमें सही हो जाएगा।
वर्तमान में अगर हम बात करें हिमाचल प्रदेश के जो मुख्यमंत्री हैं वो है सुखविंदर सिंह सुक्खू, उन्हीं के द्वारा ये की गई मार्च 2024 में, जिसका उद्देश्य है पात्र महिलाओं को 1500 रुपये का मासिक वजीफा मिलेगा और 800 रुपये के वार्षिक व्यय के बराबर होगा। इस पहल का लक्ष्य 5 लाख से अधिक महिलाओं को कवर करना है, जिनसे उन्हें आवश्यक वित्तीय सहायता प्रदान की जा सके। फिर मार्च 2024 में कौन सा देश नाटो का 32वां देश यहाँ पर बना है? तो ये बन गया है स्वीडन। इससे पहले 31वां देश करें तो वो था फिनलैंड। तो आपको ध्यान रखना है यहाँ पर होगा सही आंसर ऑप्शन नंबर बी। अगर हम बात करें नाटो की तो इसकी स्थापना हुई थी 1949 में। सदस्य हैं इसके टोटल 32 और 32 सदस्य बन गया है स्वीडन। मुख्यालय की बात करें तो ब्रसेल्स बेल्जियम में है और महासचिव की बात करें तो ये जेंस स्टोल्टेनबर्ग हैं। फिर एक किस राज्य में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने भारत की पहली अंडर वाटर मेट्रो सेवा का उद्घाटन किया है? तो ये किया है पश्चिम बंगाल के कोलकाता में। That is option number C, आप इसमें ध्यान रखेंगे। उद्घाटन किया है प्रधानमंत्री जी के द्वारा और हावड़ा मेट्रो स्टेशन पर यह भारत का सबसे गहरा मेट्रो स्टेशन यहाँ पर बना है। ये सतह से लगभग 33 मीटर नीचे है और यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि हुगली नदी के नीचे 520 मीटर की दूरी तक तय करने में मेट्रो को लगभग 45 सेकंड का समय यहाँ पर लगेगा। फिर एक गर्भपात को संवैधानिक अधिकार बनाने वाला दुनिया का पहला देश कौन सा बना है? तो देखिए, गर्भपात को संवैधानिक अधिकार बनाने वाला दुनिया का पहला देश ये बन गया है France. That is option number B. तो देखिए, मार्च 2024 में फ्रांस में गर्भपात कराना अब संवैधानिक अधिकार यानी कि कॉन्स्टिट्यूशनल राइट बन गया है और फ्रांस दुनिया का पहला देश है जिसने गर्भपात कराने का अधिकार अपने संविधान में शामिल किया है। गर्भपात को संवैधानिक अधिकार बनाने के लिए फ्रांस के 1958 के संविधान में यहाँ पर संशोधन किया गया है। अगला है मई 2024 में लेखिका एलिस मुनरो का निधन हो गया। उन्हें किस वर्ष साहित्य का नोबेल पुरस्कार यहाँ पर प्राप्त हुआ था? तो ये निधन हुआ था साल 2013 में, सॉरी ये जो नोबेल प्राइज़ मिला था ये मिला था साल 2013 में। तो ऑप्शन नंबर जो ए है वो आपस में ध्यान रखेंगे। नाम है इनका एलिस मुनरो, मई 2024 में निधन हुआ। साहित्य का इन्हें नोबेल पुरस्कार मिला था साल 2013 में। तो देखिए, साहित्य के नोबेल पुरस्कार विजेता लेखिका एलिस मुनरो का बानवे वर्ष की आयु में निधन हो गया। एलिस मुनरो को 2013 में साहित्य में नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया और 2009 में अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार भी इन्हें मिला जा चुका है। फिर मार्च 2024 में हरियाणा के ग्यारहवें मुख्यमंत्री के रूप में किसने शपथ ली है? तो ये ली है नायब सैनी ने। That is option number B, आप इसमें ध्यान रखेंगे। तो देखिए, नायब सैनी की बात करें तो बीजेपी पार्टी से संबंधित है और इन्होंने मनोहर लाल खट्टर के इस्तीफे के बाद ये पदभार संभाला है। अगर हम बात करें हरियाणा की तो इसकी राजधानी हो जाएगी चंडीगढ़ और वर्तमान में जो राज्यपाल है उनका नाम है बंडारू दत्तात्रेय।
फिर मार्च 2024 में विदेश सचिव के रूप में किसका कार्यकाल बढ़ाया गया है? तो देखिए अगर हम बात करें विदेश सचिव के रूप में जो कार्यकाल बढ़ाया गया था वो बढ़ाया गया है विनय कुमार मोहत्रा का। लेकिन देखिए रिसेंटली अब ये हट चुके हैं, अब एक नए हमारे विदेश सचिव यहाँ पर चुने जा चुके हैं जिनका नाम आपको पता होना चाहिए। इनका नाम है यहाँ पर क्या, ये बन गए हैं विक्रम मिस्री। ठीक है, तो अभी ये है हमारे देश के नए विदेश सचिव। हालांकि पहले विनय कुमार क्वात्रा थे, फिर मार्च 2024 में इनका कार्यकाल बढ़ाया गया, अब ये वापस से हट चुके हैं और नए जो विदेश सचिव बन गए हैं वो बन गए विक्रम मिस्री, जो कि स्थान लेंगे किसका, मोहन कुमार क्वात्रा का। तो ये आप इसमें ध्यान रखेंगे। तो सही आंसर इसका क्या होगा, विक्रम मिस्री। अगला क्वेश्चन है आपका, कल्याण कार्यक्रम के कार्यान्वयन की समीक्षा करने के लिए किस राज्य सरकार ने निंगल नलमा यानी कि क्या आप ठीक है इस योजना की शुरुआत की है? तो इसकी शुरुआत की है तमिलनाडु ने, that is option number B, आप इसमें ध्यान रखेंगे। तो देखिए तमिलनाडु सरकार ने नीलम निंगल नलमा यानी कि क्या आप ठीक है योजना की शुरुआत की है और ये एक लाभार्थी आउटरीच कार्यक्रम है। इसका उद्देश्य प्रमुख योजनाओं के कार्यान्वयन की समीक्षा करना और जनता की शिकायतों का समाधान करना है। फिर मार्च 2024 में भारत ने अपनी पहली इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल का सफल परीक्षण किया, उसका नाम क्या है? तो उसका नाम है Agni five, that is option number D, आप इसमें ध्यान रखेंगे। और ये जो मिसाइल है वो multiple independently targetable anti rear vehicle technology से लैस है। अग्नि फाइव मिसाइल 5000 किलोमीटर से ज़्यादा दूरी तक वार कर सकती है और अग्नि फाइव की लॉन्चिंग सिस्टम में कैनिस्टर तकनीक का इस्तेमाल यहाँ पर किया गया है। इस वजह से इस मिसाइल को आसानी से ट्रांसपोर्ट किया जा सकता है। फिर Ramvilas Paswan the weather vane of Indian politics नामक पुस्तक ये किसने लिखी है? तो इसके लेखक हैं Shobhana K Nair, that is option number जो डी है वो आप इसमें ध्यान रखेंगे। फिर है सातवीं बार संतोष ट्रॉफी 2023-24 का खिताब ये किसने जीता है? तो ये जीता है सर्विसेज ने, दैट इज ऑप्शन नंबर जो ए है वो आप इसमें ध्यान रखेंगे। अगर हम बात करें सर्विसेज ट्रॉफी 2023-24 की तो इसका आयोजन ये अरुणाचल प्रदेश के गोल्डन जुबली स्टेडियम में हुआ था। संस्करण था इसका सतहत्तरवां, विजेता रहा है यहाँ पर सर्विसेज सातवीं बार, उप विजेता है यहाँ पर गोवा। सबसे सफल टीम की बात करें तो बत्तीस खिताब के साथ में सबसे ऊपर आती है पश्चिम बंगाल। आयोजनकर्ता की बात करें तो इसके आयोजनकर्ता अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ और इसके अध्यक्ष है कल्याण चौबे। फिर है भारत में नागरिकता संशोधन कानून ये किस तारीख से लागू हुआ? तो अगर हम बात करें नागरिकता संशोधन कानून तो ये लागू हुआ है 11 मार्च 2024 से, that is option number D. तो देखिए नागरिकता संशोधन अधिनियम के लागू होने पर तीन पड़ोसी मुस्लिम देश जिसमें शामिल हैं पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान से आए उन लोगों को भारत की नागरिकता मिल जाएगी जो दिसंबर 2014 तक किसी न किसी तरह प्रताड़ना का शिकार हुए हैं और वो भारत आए हैं। और इसमें गैर मुस्लिम माइनॉरिटी, हिंदू, सिख, बुद्ध, जैन, पारसी और ईसाई ये सभी यहाँ पर शामिल हैं।
फिर मार्च 2024 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने किस राज्य में कोचरब आश्रम का उद्घाटन किया है? तो ये किया है गुजरात में, that is option number D, आप इसमें ध्यान रखेंगे। फिर मार्च 2024 में किस विश्वविद्यालय ने राष्ट्रपति मुर्मू को डॉक्टर ऑफ सिविल लॉ की मानद उपाधि से सम्मानित किया है? तो ये सम्मानित किया है कहाँ पर? मॉरिशस विश्वविद्यालय यानी कि मॉरिशस यूनिवर्सिटी। तो ऑप्शन नंबर जो बी है वो आप इसमें ध्यान रखिएगा। फिर मार्च 2024 में शोधकर्ताओं ने किस देश में आठ आंख और आठ पैरों वाली बिच्छू की एक नई प्रजाति की खोज की है? तो ये की है थाईलैंड में, that is option number A, आपस में ध्यान रखेंगे। तो देखिए शोधकर्ताओं ने थाईलैंड के कैंग क्रेचन नेशनल पार्क में आठ आंख और आठ पैरों वाली बिच्छू की एक नई प्रजाति की खोज की है और इसका नाम यहाँ पर रखा गया है यूस्कॉर्पियस क्राचन। तो ये आपस में याद रखिएगा। फिर मार्च 2024 में समाचारों में देखी गई ब्लू लाइन निम्नलिखित में से किन दो देशों के बीच में सीमा के रूप में कार्य करती है? तो देखिए ब्लू लाइन की अगर हम बात करें तो ये बेसिकली किस किस के बीच में आती है? तो ये आती है लेबनान और इसराइल के बीच में। तो ऑप्शन नंबर जो बी है वो आपस में ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है भारत और किस देश के बीच में दसवां संयुक्त सैन्य अभ्यास जिसका नाम है लामित्य 2024 इसका आयोजन हुआ है? तो ये हुआ है सेशल्स में, that is option number A. देखिए लामित्य 2024 ये संयुक्त सैन्य अभ्यास 18 से 27 मार्च 2024 तक सेशल्स में आयोजित किया जाएगा और क्रियोल भाषा में लमेत्य का मतलब होता है दोस्ती। एक्स लमेत्य 2024 में जो ये एक्सरसाइज है आपकी लमेत्य 2024, इसमें शामिल होंगे इंडियन गोरखा राइफल्स और साथ ही में सेशल्स की तरफ से शामिल होंगे सेशल्स डिफेंस फोर्स। फिर प्रसार भारती के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो देखिए अगर हम बात करें प्रसार भारती के नए अध्यक्ष तो ये बन गए हैं कौन? नाम है इनका Navneet Kumar Sehgal, that is option number D. तो देखिए अगर हम बात करें नवनीत कुमार सहगल की तो प्रसार भारती के पूर्व अध्यक्ष ए एस सूर्य प्रकाश का यह स्थान लेंगे और प्रसार भारती एक सावधानिक स्वायत्त निकाय है और ये देश का सरकारी प्रसारण केंद्र है जिसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ सत्तानवे में और इसके जो प्रथम अध्यक्ष थे वो थे निखिल चक्रवर्ती और जो वर्तमान में अध्यक्ष बने हैं वो कौन बने हैं? तो वो बन गए हैं नवनीत कुमार सहगल। तो ये भी आपस में ध्यान रखिएगा। फिर आता है देखिए हमारी कुछ रिसेंटली पीडीएफ यहाँ पर लॉन्च हुई है जिसको भी आप देख सकते हैं। तो इसमें देखिए रिसेंटली हमारी पीडीएफ लॉन्च हुई है जिसमें January से लेकर जून तक का पूरा कंपाइलेशन आपको दिया गया और अलग से अगर हम बात करें तो पूरे मंथ की आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलेगी जून 2024 की कंप्लीट पीडीएफ। जिस किसी ने ये पीडीएफ परचेज नहीं की है और पूरा जून मंथ का कंपाइलेशन उसको चाहिए तो वो इसको परचेज कर सकता है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल हो जाएगी। अदरवाइज़ आप हमारी वेबसाइट जिसका नाम है W W W dot Ravi books P D F dot com यहाँ पर विजिट कर सकते हैं, जहाँ पर आपको हम हमारी सभी लेटेस्ट पीडीएफ आसानी से अवेलेबल हो जाएगी। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल हो जाएगा, जाकर आप उसको चेकआउट कर सकते हैं।
अब वापस से आते हैं अपने टॉपिक पर और डिस्कस कर लेते हैं अपना नेक्स्ट क्वेश्चन, जो कि है हमारा कि निन्यानवे तानसेन संगीत समारोह 2023 में तानसेन सम्मान 2022 से किसे सम्मानित किया गया है? तो देखिए, अगर हम बात करें तानसेन सम्मान 2022 से तो सम्मानित किया गया है पंडित गणपति भट्ट को। दैट इज़ ऑप्शन नंबर जो डी है वो आपस में ध्यान रखेंगे। तो देखिए, मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा संगीत सम्राट तानसेन के नाम पर स्थापित यह सम्मान भारतीय शास्त्रीय संगीत के क्षेत्र में सर्वोच्च राष्ट्रीय संगीत सम्मान है और इस सम्मान में विजेता को पाँच लाख रुपए, शॉल, श्रीफल और प्रशस्ति यहाँ पर प्रदान की जाती है। फिर किस राज्य सरकार के द्वारा प्रजा पालन कार्यक्रम की शुरुआत की गई है? तो इसकी शुरुआत हुई है तेलंगाना राज्य आ, सरकार के द्वारा। दैट इज़ ऑप्शन नंबर जो ए है वो आप इसमें ध्यान रखेंगे। अब ये प्रजा पालन कार्यक्रम ये है क्या? तो इस प्रोग्राम के अंतर्गत आप राज्य में किसी भी प्रकार की कोई सरकारी सेवा प्राप्त करना चाहते हैं तो आप सीधे सरकारी सेवा प्राप्त करने के लिए सरकार तथा अपनी समस्या को यहाँ पर पहुँचा सकते हैं। ठीक है, तो आप ध्यान रखिएगा, प्रजा पालन कार्यक्रम इसकी शुरुआत हुई है कहाँ पर? तेलंगाना में। फिर उत्तर प्रदेश की Ayodhya Dham junction railway station का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया है? तो ये हुआ है नरेंद्र मोदी के द्वारा। दैट इज़ ऑप्शन नंबर जो ए है वो आप इसमें ध्यान रखेंगे कि Ayodhya Dham junction railway station का उद्घाटन ये किया है नरेंद्र मोदी जी ने। और इसका पूर्व नाम ये था अयोध्या जंक्शन, जो कि अब हो चुका है अयोध्या धाम जंक्शन। और आपको ये भी ध्यान रखना है कि स्टेशनों का नाम बदलना ये पूरी तरह से राज्य का विषय होता है, इसलिए ऐसा करने का निर्णय पूरी तरह से राज्य सरकार पर निर्भर करता है, ना कि भारतीय रेलवे पर। फिर राजस्थान के किस शहर में राज्य का पहला स्नेक पार्क खुलेगा? तो ये खुलेगा कोटा में, दैट इज़ बी. अगला क्वेश्चन है, यूरोपीय संघ आयोग के पूर्व अध्यक्ष का क्या नाम है जिनका निधन दिसंबर 2023 में हो गया था? तो ये थे Jacques Delors France, that is option number D. आपस में ध्यान रखेंगे, इनका संबंध था फ्रांस से, नाम है इनका डेक्स जैक डेलर्स। तो देखिए, यूरोपीय यूनियन के पूर्व प्रमुख हैं जैक्स डेलर्स का अट्ठानवे वर्ष की आयु में निधन हो गया और जैक्स डेलर्स यूरो मुद्रा का निर्माण में प्रमुख भूमिका उन्होंने निभाई थी। अगर हम बात करें यूरोपियन यूनियन की तो इसकी स्थापना हुई थी 1993 में, ब्रसेल्स बेल्जियम में इसका मुख्यालय है और इसके जो वर्तमान में अध्यक्ष हैं ईयू की, तो उनका नाम है उर्सुला वान डे रेल। तो ये भी आप इसमें ध्यान रखेंगे और आपको ध्यान रखना है जैक टेलर्स इनका हाल ही में निधन हुआ है और यही कौन थे, इन्होंने ही मतलब एक तरीके से आप कह सकते हो कि महत्वपूर्ण भूमिका यहाँ पर निभाई थी किसमें, यूरो मुद्रा के निर्माण में। फिर किस देश के राष्ट्रपति जेवियर माली ने ब्रिक्स सदस्यता को अस्वीकार कर दिया है? तो ये किया अर्जेंटीना ने, दैट इज़ ऑप्शन नंबर जो ए है वो आप इसमें ध्यान रखेंगे। देखिए, अगर हम बात करें ब्रिक्स की तो उसमें शामिल है ब्राज़ील, रशिया, इंडिया, चाइना और साउथ अफ्रीका। अभी रिसेंटली छः नए देशों को शामिल करने की यहाँ पर बात की गई थी, लेकिन उनमें से जो अर्जेंटीना था वो यहाँ पर जो है हट गया, तो अभी सिर्फ पाँच ऐसे देश हैं जो कि इसमें शामिल हो गए हैं।
तो देखिए सदस्य देश कौन से है? ब्राज़ील, रशिया, भारत, चीन, दक्षिण अफ्रीका। स्थापना हुई थी 2009 में। पांच जो नए सदस्य जोड़े गए हैं वो हैं मिस्र यानी कि इजिप्ट, इथोपिया, ईरान, सऊदी अरब और संयुक्त अरब अमीरात। तो ये आप इसमें याद रखिएगा। फिर है भारत तिब्बत सीमा पुलिस यानी कि आईटीबीपी का नया महानिदेशक किसे नियुक्त किया गया है? तो देखिए अगर हम बात करें आईटीबीपी का नया महानिदेशक तो ये रिसेंटली कौन नियुक्त हुए हैं, तो आपको ध्यान रखना है ये नियुक्त हुए हैं कौन, नाम है इनका Rahul Rasgotra, that is option number जो ए है वो आप इसमें याद रखिएगा। इसकी स्थापना हुई थी 1962 में, संस्थापक है भारत सरकार और मुख्यालय है इसका नई दिल्ली में। फिर राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने किस राज्य में आयोजित कार्बी युवा महोत्सव 2024 की 50वीं वर्षगांठ में भाग लिया है? तो ये है Anglong Assam, that is option number A. तो देखिए कार्बी युवा महोत्सव पूर्वोत्तर भारत का सबसे पुराना और सबसे बड़ा जातीय त्यौहार है। ये उत्सव 12 January 2024 को शुरू हुआ और इसका उद्देश्य कार्बी समुदाय की जीवन संस्कृति और समृद्ध विरासत को प्रदर्शित करना है। फिर एक केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल यानी कि सीआईएसएफ की पहली महिला प्रमुख कौन बनी है? तो ये बन गई है Neena Singh, that is option number B. अगर हम बात करें सीआईएसएफ की तो इसकी स्थापना हुई थी 1969 में, मुख्यालय नई दिल्ली में और इसकी अध्यक्ष है कौन? नीना सिंह। और ये पहली महिला अध्यक्ष बनी है केंद्रीय सुरक्षा केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल की, तो इसलिए भी नाम काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। फिर January 2024 को भारत का पहला एक्सरे पोलैरीमीटर उपग्रह ये किसके द्वारा लॉन्च किया गया? तो ये किया गया इसरो के द्वारा, that is option number A. और इसका उद्देश्य है एक्सरे स्रोतों के ध्रुवीकरण की जांच करना और ब्लैक होल के रहस्य का अध्ययन करना। एक्सपोसेट यानी कि एक्सरे पोलैरीमीटर, इससे पहले नासा ने IXPE के नाम से ध्रुवीकरण को मापने के लिए अपना पहला उपग्रह यहाँ पर भेजा था। फिर एक किस राज्य सरकार ने ड्रोन मिशन स्थापित करने की मंजूरी दे दी है? तो ये दी है महाराष्ट्र ने, that is option number A. तो देखिए ड्रोन मिशन का उद्देश्य है सुरक्षा निगरानी, आपदा के दौरान में राहत और बचाव कार्य, दूर दराज के इलाकों में दवाइयाँ और टीके पहुंचाना, बुनियादी ढांचा परियोजना और यातायात प्रबंधन की निगरानी करना। ये बेसिकली उद्देश्य किसका? ड्रोन मिशन का है। फिर एक किस भारतीय अभिनेत्री को हुंडई मोटर इंडिया लिमिटेड का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया? तो ये नियुक्त हुई हैं Deepika Padukone, that is option number A, आपस में ध्यान रखेंगे। फिर इंडियन ऑयल के अगले निदेशक यानी कि मानव संसाधन कैटेगरी पे जो निदेशक हैं वो किसे नियुक्त किया गया है? तो वो नियुक्त हुई है Rashmi Govil, that is option number B, आपस में ध्यान रखेंगे। और ये किसका स्थान लेंगी? तो ये स्थान लेंगी रंजन कुमार महापात्र का। अगर हम बात करें इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन की तो इसका मुख्यालय है नई दिल्ली में और स्थापना हुई थी 3 जून उन्नीस सौ उनसठ में।
फिर पृथ्वी की परत यानी कि जो मेंटल है, जैसे कि तीन लेयर होती है, मेंटल क्रस्ट, मेंटल कोर, तो उसमें जो मेंटल है उसकी जांच करने के लिए किस देश ने ड्रिलिंग जहाज जिसका नाम है मैंगजियांग को लॉन्च किया है? तो ये लॉन्च किया है चाइना ने, that is option number A. Mengjiang का लक्ष्य है पृथ्वी की परत में प्रवेश करना और मेंटल के रहस्यों को समझना, जो इस अज्ञात क्षेत्र में मानवता के उद्घाटन प्रयास को चिन्हित करता है। चीन भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण द्वारा डेढ़ सौ अनुसंधान संस्थानों और कंपनियों के सहयोग से विकसित इस जहाज को चीनी भाषा में ड्रीम नाम यहाँ पर दिया गया है। फिर है भारत और किस देश के बीच में सैन्य अभ्यास जिसका नाम है डेजर्ट साइक्लोन 2024 का आयोजन ये किया गया है? तो ये हुआ है संयुक्त अरब अमीरात में, that is option number A, आप इसमें ध्यान रखेंगे। इसका आयोजन हुआ है 2 January से 15 January 2024 के बीच में राजस्थान के थार रेगिस्तान में, और इसका उद्देश्य है शहरी परिचालन में सर्वोत्तम प्रथाओं को सीखना और साझा करना। फिर केंद्र सरकार ने सोलहवें वित्त आयोग का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया है? तो ये बने हैं doctor Arvind Panagariya, that is option number B, आप इसमें ध्यान रखेंगे। और ये पंद्रहवें वित्त आयोग की अगर हम बात करें तो इसके अध्यक्ष थे N K Singh. Finance commission वित्त आयोग की बात करें तो एक संवैधानिक संस्था है, इसका आर्टिकल है 280 यानी कि 280 अनुच्छेद में लिखा हुआ है संविधान में, और इसका बेसिकली पर्पज़ होता है कि केंद्र और राज्यों के बीच में पैसा कितना बटेगा, कैसे बटेगा और इसकी देखरेख करना, यही बेसिकली इसका पर्पज़ यहाँ पर होता है। फिर है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ की ब्रांड एम्बेसडर पिंकी को बनाया गया, इनका संबंध किस राज्य से है? तो ये संबंध रखती हैं उत्तर प्रदेश से, that is option number D. फिर है भारत के रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन ने 1 January 2024 को अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया है? तो ये मनाया छियासठवां स्थापना दिवस, that is option number A. अगर हम बात करें डीआरडीओ की तो स्थापना हुई थी 1958, मुख्यालय नई दिल्ली में और अध्यक्ष है समीर वी कामत। फिर है पाकिस्तान में चुनाव के लिए पहली बार हिंदू महिला ने नॉमिनेशन भरा है, इनका नाम क्या है? तो इनका नाम है doctor Savira Prakash, that is option number D. Again काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश के किस शहर में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने बालिकाओं के लिए पहले सैनिक स्कूल का उद्घाटन किया है? तो इनका नाम क्या है, मतलब कहाँ पर किया है? तो यह है वृंदावन में। किसने किया? राजनाथ सिंह ने किया और इस स्कूल का नाम है सविंद्र गुरुकुलम बालिका सैनिक स्कूल। फिर किस राज्य के हाटी समुदाय को अनुसूचित जनजाति का दर्जा मिला? तो ये संबंध है हिमाचल प्रदेश से, that is option number A. तो देखिए लोकसभा ने दिसंबर 2022 में हट्टी समुदाय को अनुसूचित जनजाति की सूची में शामिल करने का प्रस्ताव पारित किया था और रिसेंटली अभी फाइनली ये हाटी समुदाय के जो व्यक्ति हैं वो अनुसूचित जनजाति का दर्जा इन्हें मिल गया है। फिर एक कांगो लोकतांत्रिक गणराज्य के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं? तो ये बन गए Felix Tshisekedi, that is option number D, आप इसमें ध्यान रखेंगे। अगर हम बात करें कांगो लोकतांत्रिक गणराज्य की तो इसकी राजधानी है किंशासा और मुद्रा है यहाँ पर कांगोलस फ्रैंक।
फिर है कौन सा देश केंद्र शासित, कौन सा केंद्र शासित प्रदेश January 2024 में पीएम विश्वकर्मा योजना को शुरू करने वाला पहला केंद्र शासित प्रदेश बन गया है? तो ये बना है Jammu Kashmir, that is option number A आप इसमें ध्यान रखेंगे। इस पहल का उद्देश्य है भारत की सांस्कृतिक विरासत को संरक्षित और समृद्ध करने में कारीगरों और शिल्पकारों व्यक्तियों की महत्वपूर्ण भूमिका को ऊपर उठाना और पहचानना है। अगला क्वेश्चन है आपका कि विदेश मंत्रालय के नए प्रवक्ता कौन बने हैं? तो ये बन गए हैं Randhir Jaiswal, that is option number A. फिर है कुवेंपु राष्ट्रीय पुरस्कार 2023 से किसे सम्मानित किया गया? तो ये सम्मानित किया गया है Shirshendu Mukhopadhyay, that is option number A. क्यों दिया जाता है? तो ये पुरस्कार बेसिकली उन लेखकों को दिया जाता है जिन्होंने किसी भी भारतीय भाषा में महत्वपूर्ण योगदान यहाँ पर दिया हो। फिर फरवरी 2024 में किस अंतरिक्ष एजेंसी ने इनसेट थ्री डी एस सैटेलाइट को लॉन्च किया है? तो ये लॉन्च किया है इसरो ने, दैट इज़ ऑप्शन नंबर जो बी है वो आप उसमें ध्यान रखेंगे। इसका उद्देश्य क्या है? तो पोसम, अ, मौसम पूर्वानुमान और आपदा प्रबंधन को बढ़ाना। कहाँ से लॉन्च किया गया? तो सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से इसको लॉन्च किया गया और जिसमें रॉकेट इस्तेमाल हुआ है वो है G S L V F fourteen. G S L V मतलब जियो सिंक्रोनस लॉन्च व्हीकल। इनसेट का मतलब है Indian satellite, Indian national satellite. अगला क्वेश्चन है आपका कि कतर ओपन चैंपियनशिप 2024 में ये खिताब किसने जीता है? तो देखिए अगर हम बात करें कतर ओपन चैंपियनशिप 2024 का खिताब ये जीता है ईगा स्वेटेक ने, जो कि बिलोंग करती है पोलैंड से, that is option number B आप इसमें ध्यान रखेंगे। आयोजन हुआ था इसका 9 से 24 फरवरी के बीच में। विजेता है ईगा स्वेटेक जो कि बिलोंग करती है पोलैंड से, और इसकी उप विजेता की बात करें तो ये एलिना रिबाकिना और ये बिलोंग करती है कजाकिस्तान से। और ईगा स्वेटेक कतर ओपन में 3 खिताब जीतने वाली पहली खिलाड़ी यहाँ पर बन गई हैं। फिर भारत का कौन सा मंत्रालय ई मार्केट प्लेस से 1 लाख करोड़ रुपए की खरीदारी करने वाला पहला मंत्रालय बना है? तो ये बना है रक्षा मंत्रालय, that is option number B आप इसमें ध्यान रखेंगे। फिर सुप्रीम कोर्ट के वरिष्ठ वकील फरवरी 2024 में 95 वर्ष की आयु में इनका निधन हो गया। इनका नाम क्या था? तो इनका नाम था Fali S Nariman, that is option number जो डी है वो आप इसमें ध्यान रखेंगे कि जो फली एस नरीमन है ये एक काफ़ी वरिष्ठ वकील थे सुप्रीम कोर्ट के, जिनका 95 वर्ष की आयु में फरवरी 2024 में निधन हो गया है। अगेन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश के किस जिले में पहला कछुआ संरक्षण रिजर्व केंद्र स्थापित होगा? तो ये स्थापित होगा गोंडा में, that is option number A. और जो घाघरा नदी की सहायक नदी है सरजू नदी के किनारे एक कछुआ संरक्षण स्थापित करके उनका बेसिकली पर्पज है कछुओं को वहाँ पर संरक्षित करना।
फिर भारत के किस राज्य या फिर केंद्र शासित प्रदेश में उत्तर भारत के पहले पिज्जा एटीएम का अनावरण किया गया? तो ये हुआ है चंडीगढ़ में, that is option number A, आप इसमें ध्यान रखेंगे। फिर केंद्र शासित प्रदेश चंडीगढ़ के नए मेयर कौन बने हैं? तो ये बन गए हैं Kuldeep Tita, that is option number A, आप इसमें ध्यान रखेंगे। काफ़ी कंट्रोवर्सी हुई थी इस मैटर पे, तो इसलिए इनका नाम आपको पता होना चाहिए। नाम है इनका कुलदीप टीटा। फिर वैज्ञानिक अनुसंधान के लिए जीडी बिरला पुरस्कार जीतने वाली पहली महिला वैज्ञानिक, तो ये बन गई Aditi Sen Dey, that is option number C. फिर फरवरी 2024 में अभिनेत्री सुहानी भटनागर का 19 साल की आयु में निधन हो गया। वो आमिर खान की किस फिल्म से संबंधित है? तो इनका संबंध है दंगल मूवी से, that is option number A, आप इसमें ध्यान रखेंगे। फिर पावर ग्रिड कॉरपोरेशन के नए सीएमडी के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो ये बने हैं Ravindra Kumar Tyagi, that is option number A. तो देखिए power grid corporation of India limited की बात करें तो एक सार्वजनिक क्षेत्र का उद्यम है। इसकी स्थापना कंपनी अधिनियम 1956 के तहत 23 अक्टूबर उन्नीस सौ नवासी को स्थापित की गई थी और इसका मुख्यालय आपको देखने के लिए मिलेगा गुरुग्राम में। फिर उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी के द्वारा उत्तर प्रदेश के किस शहर में पहले फ्लोटिंग रेस्टोरेंट का उद्घाटन किया गया? तो ये हुआ है कहाँ पर? प्रयागराज, जिसको हम पहले इलाहाबाद के नाम से जानते थे। तो ऑप्शन नंबर जो ए है वो आपस में ध्यान रखिएगा। इसका उद्देश्य क्या है? तो संगम शहर यानी कि प्रयागराज में पर्यटन को बढ़ावा देना, स्थानीय लोगों और पर्यटकों को यमुना की प्राकृतिक सुंदरता से घिरा एक अनुभव प्रदान करना। फिर स्वदेश दर्शन 2.0 योजना में किस वन्यजीव अभयारण्य को शामिल किया गया? तो ये शामिल किया गया है डेबरीगढ़ वन्यजीव अभयारण्य, दैट इज ऑप्शन नंबर जो डी है वो आप इसमें ध्यान रखेंगे। इसका शुभारंभ किया पर्यटन मंत्रालय ने और स्वदेश दर्शन कार्यक्रम भारत सरकार के पर्यटन कार्य मंत्रालय के द्वारा साल 2015 में शुरू किया गया, जो कि 100% केंद्रीय फंडेड है। डेबरीगढ़ वन्यजीव अभयारण्य जो कि उड़ीसा के बरगढ़ जिले में है, वो हीराकुंड बांध के पास में स्थित है। इसका उद्देश्य है भारत में पर्यटन की क्षमता को बढ़ावा देना। फिर फरवरी 2024 में संयुक्त अरब अमीरात की राजधानी अबू धाबी में पहले हिंदू मंदिर का उद्घाटन ये किसके द्वारा किया गया? तो ये क्या है देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने, दैट इज ऑप्शन नंबर जो सी है वो आप इसमें ध्यान रखेंगे। फिर राम मंदिर राष्ट्र मंदिर एक साझी विरासत नामक पुस्तक का विमोचन किसने किया? तो ये किया Arif Mohammad Khan, that is option number A. और इस पुस्तक को गीती, गीता, गीता सिंह और आरिफ खान भारती द्वारा संयुक्त रूप से लिखा गया है। फिर है federation of association in Indian tourism and hospitality यानी कि फेथ के अध्यक्ष कौन बने हैं? तो ये बने हैं Puneet Chhatwal, that is option number D. फिर है भारतीय सेना और वायुसेना ने कहाँ पर गगन स्ट्राइक 2 अभ्यास किया है? तो ये किया है पंजाब में, that is option number B. और भारतीय सेना और वायुसेना ने पंजाब में गगन स्ट्राइक 2 नामक संयुक्त अभ्यास किया और सेना की पश्चिमी कमान के तत्वाधान में भारतीय सेना की खड़का कोर ने पंजाब में कई स्थानों पर भारतीय वायुसेना के साथ में 3 दिवसीय संयुक्त अभ्यास यहाँ पर सफलतापूर्वक किया है।
फिर भारत ने संयुक्त राष्ट्र आतंकवाद विरोधी ट्रस्ट फंड में कितना योगदान दिया? तो ये दिया है पाँच लाख यूएसडी यूनियन डॉलर यूएसडी, तो ऑप्शन नंबर ए आप इसमें ध्यान रखिएगा। तो देखिए भारत ने यूएन आतंकवाद विरोधी फंड में पाँच लाख अमेरिकी डॉलर यहाँ पर योगदान दिया है और ये यूएनओसीटी के वैश्विक कार्यक्रमों का मुख्य उद्देश्य मुख्य रूप से आतंकवाद के वित्त पोषण का मुकाबला और आतंकवादी यात्रा कार्यक्रम का मुकाबला करने के लिए भारत के समर्थन को दर्शाता है। फिर मई 2024 में आई एक रिपोर्ट के अनुसार नेपाल में जनसंख्या वृद्धि में कितने प्रतिशत की गिरावट देखी गई है? तो ये देखी गई है zero point nine two प्रतिशत, that is option number D. तो देखिए नेपाल की जनसंख्या वृद्धि दर पिछले एक दशक में 0.92 प्रतिशत प्रतिवर्ष यहाँ पर ऐतिहासिक रूप से कम हो गई है और राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय के द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार पिछले 80 वर्षों में सबसे धीमी थी। अप्रैल 2011 के मध्य से अप्रैल 2021 के मध्य तक 2.7 मिलियन की वृद्धि के वर्तमान जनसंख्या यहाँ पर कितनी हो गई है? 29.7 मिलियन। फिर टी ट्वेंटी के इतिहास में साढ़े तीन सौ विकेट लेने वाले पहले भारतीय कौन बने हैं? तो ये बन गए Yuzvendra Chahal, that is option number D, आप इसमें ध्यान रखेंगे। और इससे पहले राशिद खान, सुनील नरेन, इमरान ताहिर और शाहिब शाकिब अल हसन ने साढ़े तीन सौ का आंकड़ा यहाँ पर छुआ और यहाँ पर जो बेसिकली युजवेंद्र चहल है वो बन गए हैं पहले खिलाड़ी जिन्होंने साढ़े तीन सौ विकेट यहाँ पर लिए हैं भारतीय। फिर है भारतीय पुरुष बास्केटबॉल टीम का मुख्य कोच किसे नियुक्त किया गया है? तो ये बने Scott Fleming, that is option number C, आप इसमें ध्यान रखेंगे। स्कॉट फ्लेमिंग को भारतीय पुरुष बास्केटबॉल टीम का मुख्य कोच यहाँ पर नियुक्त किया गया। वो एक अमेरिकी कॉलेज पेशेवर बास्केटबॉल कोच, उनके पास अड़तीस साल का कोचिंग अभिनव अनुभव है। इससे पहले उन्होंने एनबीए इंडिया में बास्केटबॉल संचालन के वरिष्ठ निदेशक के रूप में कार्य किया था और वे पहले भारत भारत की राष्ट्रीय फुटबॉल टीम के मुख्य कोच भी थे और जिसे उन्होंने 2012 से 15 तक प्रशिक्षित किया था। फिर एक किस देश ने विक्टोरिया शी नाम से एआई जनित प्रवक्ता पेश की है? तो ये की है किसने? यूक्रेन ने, that is option number जो डी है वो आपस में ध्यान रखेंगे। तो यूक्रेन के विदेश मंत्रालय ने अपने डिजिटल प्रवक्ता के रूप में एआई जनरेटेड अवतार विक्टोरिया शी को पेश किया। पेशेवर पोशाक पहने शी सोशल मीडिया के माध्यम से कांसुलर मामलों पर अपडेट प्रस्तुत करती है, ये आप इसमें ध्यान रखिएगा। फिर रूस के पांचवीं बार राष्ट्रपति मैंने आपको बताया था कौन बने हैं, Vladimir Putin, that is option number B. और यहाँ पर अभी मुख्यमंत्री भी चुने गए हैं, मतलब रीअपॉइंट हुए हैं बेसिकली, वो भी मैंने डिस्कस ऑलरेडी किया है आपके साथ में। फिर मई 2024 में भारत और फ्रांस के बीच में सैन्य अभ्यास शक्ति का आयोजन ये कहाँ पर किया गया है? तो ये हुआ है मेघालय में, that is option number A, आप इसमें ध्यान रखेंगे। दो देश हैं भारत और फ्रांस, इन दोनों के बीच में हुआ कब से कब तक? तेरह से छब्बीस मई के बीच में। कहाँ पर? उमरोई मेघालय में, संस्करण था इसका सातवां। इसके अलावा जो और एक्सरसाइज होती है भारत और फ्रांस के बीच में वो है शक्ति, वरुण, गरुण और फ्रेजनेक्स।
अगला यूनाइटेड वर्ल्ड रेसलिंग्स ने किस भारतीय पहलवान को 31 दिसंबर 2024 तक निलंबित कर दिया है? तो ये है Bajrang Punia, that is option number B. तो देखिए बजरंग पुनिया को यूडब्ल्यूडब्ल्यू यानी कि यूनाइटेड वर्ल्ड रेसलिंग ने 31 दिसंबर 2024 तक निलंबित किया है। बजरंग पुनिया द्वारा एंटी डोप टेस्ट के लिए अपना नमूना देने से इनकार करने के बाद में नाडा ने 23 अप्रैल 2024 को बजरंग पुनिया को अस्थायी रूप से निलंबित कर दिया है। फिर मई 2024 में एल एन टी ग्रुप के नए अध्यक्ष कौन चुने गए हैं? तो ये बने हैं R Shankar Raman, that is option number B, आप इसमें ध्यान रखेंगे। तो देखिए लार्सन एंड टर्बो जो है उसमें आर शंकर रमन को अध्यक्ष के रूप में नियुक्त पदोन्नत किया गया और इस पदोन्नति के बाद में रमन कंपनी के पूर्वकालिक निदेशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी के रूप में अपनी मौजूदा भूमिका को जारी रखेंगे। लार्सन एंड टर्बो कंपनी की बात करें तो स्थापना हुई थी 1946 में, मुख्यालय इसका हो जाएगा आपका मुंबई में और सीएमडी है यहाँ के एस सुब्रमण्यम। तो ये थे आपके top most hundred questions of last six month. Hopefully आपको वीडियो पसंद आया होगा। सभी क्वेश्चंस देखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, अक्सर कई एग्जाम्स में मैंने खुद देखे हैं, तो आपको सभी क्वेश्चंस को गो थ्रू करना है। अब आता है टर्न टेस्ट का, जिसका आंसर आप मुझे कमेंट करके बताओगे। तो पहला क्वेश्चन है, मिखाइल मिशुस्टिन किस देश के फिर से प्रधानमंत्री बने? इसका आंसर आप मुझे बताओगे। और जिस देश के प्रधानमंत्री बने हैं उसके प्रेसिडेंट कौन है, उस देश की मुद्रा, कैपिटल, वो सभी यहाँ पर आप मेंशन करेंगे। फिर है माउंट एवरेस्ट पर उनतीसवीं बार चढ़ाई करने वाले पहले व्यक्ति कौन बने हैं? तो इसका आंसर भी आप मुझे कमेंट करके बताओगे। इसके अलावा पीडीएफ मैं आपको ऑलरेडी बता चुकी हूँ, जून मंथ की अपडेट यहाँ पर हो चुकी है, अलग से आपकी जून 2024 की पीडीएफ भी लॉन्च हो चुकी है, जिसको कि आप जाकर परचेस कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अदरवाइज आप हमारी वेबसाइट जिसका नाम है W W W dot Ravi books P D F dot com, वहाँ पर जाकर इसको परचेस कर सकते हैं। इसके अलावा हमारा मोबाइल एप्लीकेशन ऐप है Ravi study I Q G K के नाम से, जिसको कि आप देख सकते हैं। यहाँ पर आपको डेली फ्री क्विजेस देखने के लिए मिलेगा Current Affairs का। और करंट अफेयर बाय रवि ये एक आप, हमारा टेलीग्राम ग्रुप है जहाँ पर आपको डेली करंट अफेयर की जो पीडीएफ है वो आसानी से अवेलेबल हो जाएगी। और जो मैंने आपको अभी पीडीएफ के लिए वेबसाइट बताई उसका कुछ इंटरफेस इस तरीके से देखिएगा, जहाँ पर आपको सभी लेटेस्ट बुक्स के पीडीएफ और लिंक्स यहाँ पर अवेलेबल हो जाएगी। तो आज के लिए इतना ही है। Thank you so much, have a good day and wish you all the very best for your exams. तो ऐसे ही बने रहिएगा, जल्द इसका हम नेक्स्ट पार्ट भी लेके आएंगे जिसमें हम फर्दर हंड्रेड क्वेश्चंस को यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। तो just stay tune with us. Thank you so much, have a good day and wish you all the very best for your exams.